नमस्कार बच्चों, आशा करती हूँ आप कुशल मंगल होंगे, अपनी सेहत और अपनी पढ़ाई का पूरा ध्यान रख रहे होंगे। आज की इस वीडियो का बेसब्री से इंतज़ार कर रहे होंगे। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करने से पहले मुझे याद आ रही हैं मोहम्मद इकबाल की वो जानी मानी पंक्तियाँ, सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। इस गाने में एक और पंक्ति है जो हमारे देश को सारे जहाँ से अच्छा बनाती है, और वो है, मजहब नहीं सिखाता आपस में वैर रखना, हिंदी है वतन है हिंदुस्तान हमारा। ऐसा क्या है कि इतने सारे धर्म के लोग एक देश में रहते हैं, शांति से रहते हैं, खुशी से रहते हैं, समृद्ध होते हैं। ये हमारे देश की धर्मनिरपेक्षता है।
आज हम कक्षा आठ की सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन की पुस्तिका का दूसरा अध्याय धर्मनिरपेक्षता की समझ करेंगे।
धर्मनिरपेक्षता क्या होता है? सभी धर्म के लोग कानून, संविधान एवं सरकारी नीति के आगे समान हैं। क्या ये धर्म के आधार पर किसी व्यक्ति से भेदभाव करना सिखाता है? नहीं। धर्मनिरपेक्षता का मतलब बिल्कुल भी भेदभाव नहीं होता। इसमें सभी धर्म एक समान है। आपने कई बार देखा होगा कि किसी देश या राज्य में भिन्न-भिन्न प्रकार के लोग रहते हैं। सभी लोग अपने धर्म को मानते हैं, जैसे हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई। कई बार हमें यह देखने को मिलता है कि कई लोग अपने धर्म के अलावा दूसरे धर्म का भी सम्मान करते हैं और कई लोग अपने धर्म के लिए कट्टर होते हैं और दूसरे धर्म का सम्मान नहीं करते। मान लीजिए कि आप हिंदू या मुस्लिम हैं और अमेरिका के किसी ऐसे भाग में रहते हैं जहां ईसाई कट्टरपंथी बहुत ताकतवर है। आप अमेरिका के नागरिक होते हुए भी आपको कोई किराए पर मकान नहीं देना चाहता। इससे पता चलता है कि आपके साथ धर्म के नाम पर भेदभाव किया जा रहा है।
अगर आप इस भेदभाव के खिलाफ शिकायत करें और जवाब में आपको कहा जाए कि यह आपका देश नहीं है, आप भारत लौट जाइए, यह बात सुनकर आपको बुरा अवश्य लगेगा। आपका यह गुस्सा दो रूप ले सकता है। एक, हो सकता है आप प्रतिक्रिया में यह कहें कि जहाँ हिंदू और मुसलमानों की तादाद ज़्यादा है, वहाँ ईसाइयों के साथ भी इसी तरह का बर्ताव होना चाहिए। यह बदला लेने वाली बात है। फिर आप यह राय बना सकते हैं कि आपको इंसाफ मिलना चाहिए। इस सोच के आधार पर आप संघर्ष का रास्ता चुनकर इस बात के लिए आवाज़ उठा सकते हैं कि धर्म और आस्था के आधार पर किसी के साथ भेदभाव नहीं होना चाहिए। यह सोच इस मान्यता पर आधारित है कि धर्म से संबंधित किसी भी तरह का वर्चस्व खत्म होना चाहिए। यही धर्मनिरपेक्षता का मूल मंत्र है। इस अध्याय में हम यही चर्चा करेंगे कि भारतीय संदर्भ में इसका क्या अर्थ है। इतिहास में हमें धर्म के आधार पर भेदभाव, बेदखली और अत्याचार के अनेक उदाहरण मिलते हैं। शायद आपने पढ़ा होगा कि हिटलर ने जर्मनी में यहूदियों पर किस तरह के अत्याचार किए। वहाँ कई लाख लोगों को केवल धर्म के आधार पर मार दिया गया था। लेकिन अब यहूदी धर्म को मानने वाले इज़राइल में भी मुसलमान और ईसाई अल्पसंख्यकों के साथ अमानवीय व्यवहार किया जा रहा है। सऊदी अरब में गैर मुसलमानों को मंदिर या गिरजाघर बनाने की छूट नहीं है। ना ही इन धर्मों के लोग वहाँ पूजा अर्चना के लिए किसी सार्वजनिक स्थल पर इकट्ठा हो सकते हैं। इन सभी उदाहरणों में एक धर्म के लोग अन्य धार्मिक समुदायों के लोगों के साथ या तो भेदभाव कर रहे हैं या उनका उत्पीड़न कर रहे हैं। भेदभाव की ऐसी घटनाएँ तब और ज़्यादा बढ़ जाती हैं जब दूसरे धर्मों के स्थान पर राज्य किसी एक धर्म को अधिकृत मान्यता प्रदान कर देता है। ज़ाहिर है, कोई भी व्यक्ति अपने धर्म की वजह से ना तो भेदभाव का शिकार होना चाहता है और ना ही किसी दूसरे धर्म पर दबदबा झेलना चाहता है। अब हम पढ़ेंगे धर्मनिरपेक्षता क्या है। आपने पिछले अध्याय में पढ़ा होगा कि भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों की व्यवस्था दी गई है। यह अधिकार न केवल राज्य की सत्ता से हमें बचाते हैं, बल्कि बहुमत की निरंकुशता से भी हमारी रक्षा करते हैं।
भारतीय संविधान सभी को अपने धार्मिक विश्वासों और तौर तरीकों को अपनाने की पूरी छूट देता है। सबके लिए समान भारतीय स्वतंत्रता के इस विचार को ध्यान में रखते हुए भारतीय समाज में धर्म और राज्य की शक्ति को एक दूसरे से अलग रखने की रणनीति अपनाई है। धर्म को राज्य से अलग रखने की इस अवधारणा को धर्मनिरपेक्षता कहा जाता है। धर्मनिरपेक्षता के मूलतः दो प्रस्ताव हैं। पहला, राज्य के संचालन एवं नीति निर्धारण में मजहब का हस्तक्षेप नहीं होना चाहिए। दूसरा, सभी धर्म के लोग कानून, संविधान एवं सरकारी नीति के सामने समान हों। अब हम पढ़ेंगे कि धर्म को राज्य से अलग रखना महत्वपूर्ण क्यों है। अभी आपने पढ़ा कि धर्मनिरपेक्षता का सबसे महत्वपूर्ण पहलू है धर्म को राजसत्ता से अलग करना। एक लोकतांत्रिक देश में यह बहुत जरूरी है। दुनिया के तकरीबन सारे देशों में एक से ज्यादा धर्मों के लोग साथ-साथ रहते हैं। जाहिर है, हर देश में किसी एक धर्म के लोगों की संख्या ज्यादा होती है। अब अगर बहुमत वाले धर्म के लोग राज्य सत्ता में पहुंच जाते हैं तो उनका समूह दूसरे धर्मों के खिलाफ भेदभाव करने और उन्हें परेशान करने के लिए इस सत्ता और राज्य के आर्थिक संसाधनों का इस्तेमाल कर सकता है। बहुमत की इस निरंकुशता के चलते धार्मिक अल्पसंख्यकों के साथ भेदभाव हो सकता है, उनके साथ जोर जबरदस्ती हो सकती है, यहाँ तक कि कई बार उनकी हत्या भी कर दी जाती है। बहुमत चाहे तो अल्पसंख्यकों को उनके धर्म के अनुसार जीने से रोक सकता है। धर्म के आधार पर किसी भी तरह का भेदभाव उन अधिकारों का उल्लंघन है जो एक लोकतांत्रिक समाज किसी भी धर्म को मानने वाले अपने प्रत्येक नागरिक को प्रदान करता है। लिहाजा बहुमत की निरंकुशता और उसके कारण मौलिक अधिकारों का हनन वह अहम कारण है जिसके चलते लोकतांत्रिक समाजों में राज्य और धर्म को अलग-अलग रखना कितना महत्वपूर्ण हो जाता है। लोकतांत्रिक समाजों में धर्म को राज्य से अलग रखने का एक महत्वपूर्ण कारण यह है कि हमें लोगों के धार्मिक चुनाव के अधिकार की रक्षा करनी है। इसका अर्थ यह है कि देश के किसी भी व्यक्ति को एक धर्म से निकलने और दूसरे धर्म को अपनाने या धार्मिक उपदेशों की अलग ढंग से व्याख्या करने की स्वतंत्रता है।
इस बात को और अच्छी तरह समझने के लिए छुआछूत की प्रथा पर विचार करते हैं। संभव है आपको हिंदुओं के बीच प्रचलित यह प्रथा अच्छी ना लगती होगी। इसका मतलब है कि आप इसे बदलने की कोशिश भी करते होंगे। लेकिन अगर राज्य की सत्ता ऐसे हिंदुओं के हाथ में है जो छुआछूत को सही मानते हैं, तो क्या आप आसानी से इस प्रथा को बदल पाएँगे? अगर आप प्रभुत्वशाली धार्मिक समुदाय के सदस्य हैं तो आपको अपने समुदाय के ही दूसरे लोगों की ओर से भारी विरोध का सामना करना पड़ सकता है। राज्य सत्ता पर नियंत्रण रखने वाले ऐसे सदस्य कहेंगे कि हिंदुत्व की केवल एक ही व्याख्या होती है और उसकी कोई और व्याख्या करने का किसी को भी कोई भी अधिकार नहीं है। चलिए जानते हैं कि अभी तक हमने क्या समझा। तो आपके हिसाब से धर्मनिरपेक्षता का मूल मंत्र क्या है? धर्मनिरपेक्षता का मूल मंत्र है धर्म वर्चस्व खत्म करना। बहुत बढ़िया। धर्म को राज्य से अलग रखने की इस अवधारणा को डैश कहा जाता है। धर्म निरपेक्षता कहा जाता है। जर्मनी में यहूदियों पर किसके द्वारा अत्याचार किया गया था? जर्मनी में यहूदियों पर एडोल्फ हिटलर के द्वारा अत्याचार किया गया था। भेदभाव की घटनाएँ कब ज़्यादा बढ़ती हैं? भेदभाव की घटनाएँ तब ज़्यादा बढ़ती हैं जब एक धर्म को अधिकृत मान्यता प्रदान हो। आपसी भेदभाव लोगों में कैसी भावना पैदा करता है? आपसी भेदभाव लोगों में क्रोध, विरोध और बदले की भावना पैदा करता है। चलिए अब बताइए कि विधायिका को ऐसे कानून बनाने से रोक दिया गया है जो डैश का पक्ष लेते हो या डैश को रोकते हो। विधायिका को ऐसे कानून बनाने से रोक दिया गया है जो धार्मिक संस्थानों का पक्ष लेते हो या धार्मिक स्वतंत्रता को रोकते हो। अब हम भारतीय धर्मनिरपेक्षता को समझेंगे। भारतीय संविधान में ये कहा गया है कि भारतीय राज्य धर्मनिरपेक्ष रहेगा। हमारे संविधान के अनुसार केवल धर्मनिरपेक्ष राज्य ही अपने उद्देश्य को साकार करते हुए बातों का ख्याल रख सकते हैं, जैसे कि कोई एक धार्मिक समुदाय किसी दूसरे धार्मिक समुदाय को ना दबाए।
कुछ लोग अपने ही धर्म के अन्य सदस्यों को ना दबाएँ। राज्य ना तो किसी खास धर्म को थोपेगा और ना ही लोगों की धार्मिक स्वतंत्रता छीनेगा। इस तरह के दबदबे को रोकने के लिए भारतीय राज्य कई तरह से काम करता है। पहला तरीका यह है कि वह खुद को धर्म से दूर रखता है। हमारे देश की बागडोर ना तो किसी एक धार्मिक समूह के हाथों में है और ना ही राज्य किसी एक धर्म को समर्थन देता है। भारत में कचहरी, थाने, सरकारी विद्यालय और दफ्तर जैसे सरकारी संस्थानों में किसी खास धर्म को प्रोत्साहन देने या उसका प्रदर्शन करने की अपेक्षा नहीं की जाती है। इस बात को समझने के लिए अब हम बात करेंगे आपकी पुस्तक में दिए गए चित्र में। सीमापुर सरकारी स्कूल के विद्यार्थी एक धार्मिक त्योहार मनाना चाहते हैं तो वह अपने अध्यापक से कहते हैं, सर, अगले महीने एक बहुत बड़ा त्योहार आ रहा है। हमने कभी स्कूल में यह त्योहार नहीं मनाया है। क्या इस साल मना पाएँगे? इस पर अध्यापक कहते हैं, ऐसा नहीं हो सकता। हमारा स्कूल सरकारी स्कूल है। हम किसी एक धर्म को महत्व नहीं दे सकते। निजी स्कूल जो चाहे करें। सरकारी स्कूल अपनी चार दीवारी के भीतर कोई धार्मिक उत्सव आयोजित नहीं कर सकते। वैसे भी ज़्यादातर धार्मिक त्योहारों पर सरकारी छुट्टी होती है, इसलिए हम इन त्योहारों को घर पर ही मना सकते हैं। इस पर दो बच्चे आपस में वार्तालाप करते हैं। पहला बच्चा कहता है, मैंने इस दृष्टि से कभी सोचा ही नहीं था। मुझे लगता था कि स्कूल के बाहर हम कोई भी कभी भी यह त्योहार मना सकते हैं। इस पर दूसरा बच्चा बोलता है, खैर कोई बात नहीं, हम लोग अपने मोहल्ले में इस त्योहार का आयोजन कर सकते हैं। तो बच्चों, इससे हमें यह पता चलता है कि स्कूल के भीतर किसी धार्मिक त्योहार का आयोजन सभी धर्मों के साथ एक जैसा व्यवहार करने की सरकारी नीति के खिलाफ होता है। सरकारी स्कूल अपनी प्रातःकालीन प्रार्थनाओं या धार्मिक आयोजनों के ज़रिए किसी एक धर्म को बढ़ावा नहीं दे सकते। यह नियम निजी स्कूलों पर लागू नहीं होते। धार्मिक वर्चस्व को रोकने के लिए भारतीय धर्मनिरपेक्षता का दूसरा तरीका है अहस्तक्षेप की नीति। इसका मतलब है कि सभी धर्मों की भावनाओं का सम्मान करने और धार्मिक क्रियाकलापों के दखल ना देने के लिए राज्य कुछ खास धार्मिक समुदाय को कुछ विशेष छूट भी देता है। इस बात को समझने के लिए हम आपकी पुस्तक में दिए गए एक और चित्र के बारे में बात करेंगे। इसमें दो दोस्तों ने हाल ही में स्कूटर खरीदे हैं। फिर दोनों साथ साथ स्कूटर से सैर करने जा रहे हैं। तो पहला आदमी जिसने हेलमेट पहन रखा है, वह बोलता है, अरे, तुम्हारे पास तो हेलमेट ही नहीं है। दिल्ली में सबको हेलमेट पहनना पड़ता है, यही कानून है। फिर तुमने हेलमेट क्यों नहीं पहना हुआ? तुम्हें जुर्माना भरने का बहुत शौक है क्या? इस पर दूसरा आदमी बोलता है, फ़िक्र मत करो, मुझे जुर्माना नहीं होगा। इस पर पहला आदमी पूछता है, अरे परमजीत, तुम पर जुर्माना क्यों नहीं होगा? इस पर दूसरा आदमी जिसका नाम परमजीत है, वह कहता है, देखो, पगड़ी पहनना सिख धर्म का एक बुनियादी उसूल है, इसलिए सरकार मुझे हेलमेट पहनने के लिए मजबूर नहीं कर सकती। इस चित्र से हमें यह पता चलता है कि सिख युवक परमजीत को हेलमेट पहनने की ज़रूरत नहीं है। कारण यह है कि भारतीय राज्य इस बात को मान्यता देता है कि पगड़ी पहनना सिख धर्म की प्रथाओं के मुताबिक महत्वपूर्ण है। लिहाजा इन धार्मिक आस्थाओं में दखल अंदाजी से बचने के लिए राज्य ने कानून में रियायतें दी हैं। धार्मिक वर्चस्व को रोकने के लिए भारतीय धर्मनिरपेक्षता का तीसरा तरीका हस्तक्षेप का तरीका है। इसी अध्याय में अभी आपने छुआछूत के बारे में पढ़ा था। यह इस बात का उपयुक्त उदाहरण है कि किस तरह एक ही धर्म के लोग जो अपने आप को ऊँची जाति का मानते हैं, अपने ही धर्म के अन्य सदस्य जिनको वो नीची जाति का मानते हैं, उनको दबाते हैं। धर्म के नाम पर अलग थलग करने और भेदभाव को रोकने के लिए भारतीय संविधान में छुआछूत पर पाबंदी लगाई है। इस उदाहरण में राज्य धर्म के नाम पर अलग थलग करने और भेदभाव को बढ़ावा देने वाली इस प्रथा को खत्म करने के लिए धर्म में हस्तक्षेप कर रहा है, जो निचली जाति के लोगों के मौलिक अधिकारों का हनन करता है, क्योंकि वह भी इसी देश के नागरिक हैं। इसी तरह माँ बाप की संपत्ति में बराबर हिस्से के अधिकार का सम्मान करने के लिए राज्य और समुदायों के धर्म पर आधारित निजी कानूनों में भी हस्तक्षेप करना पड़ सकता है।
राज्य का हस्तक्षेप सहायता के रूप में भी हो सकता है। भारतीय संविधान धार्मिक समुदायों को अपने स्कूल और कॉलेज खोलने का अधिकार देता है। गैर प्राथमिकता के आधार पर राज्य से उन्हें सीमित आर्थिक सहायता भी मिल जाती है। अब हम जानेंगे भारतीय धर्मनिरपेक्षता दूसरे लोकतांत्रिक देशों की धर्मनिरपेक्षता से किस तरह अलग है। अमरीकी संविधान में हुए पहले संविधान संशोधन के ज़रिए विधायिका को ऐसे कानून बनाने से रोक दिया गया है जो धार्मिक संस्थानों का पक्ष लेते हों या धार्मिक स्वतंत्रता को रोकते हों। इसका मतलब है कि विधायिका किसी भी धर्म को राजकीय धर्म घोषित नहीं कर सकता, ना ही विधायिका किसी एक धर्म को ज़्यादा प्राथमिकता दे सकती है। संयुक्त राज्य अमेरिका में राज्य और धर्म के पृथक्करण का मतलब है कि राज्य और धर्म दोनों ही एक दूसरे के मामले में किसी तरह का दखल नहीं दे सकते। आप समझ गए होंगे कि भारतीय धर्मनिरपेक्षता और अमेरिकी धर्मनिरपेक्षता के बीच एक अहम फ़र्क है। ऐसा इसलिए है कि अमेरिकी धर्मनिरपेक्षता में धर्म और राज्य के बीच स्पष्ट अलगाव है और भारतीय धर्मनिरपेक्षता में राज्य को धार्मिक मामलों में हस्तक्षेप करने की छूट दी गई है। 2004 में फ्रांस में एक कानून बनाया गया। इस कानून में प्रावधान दिया गया कि कोई भी विद्यार्थी इस्लामी बुर्का, यहूदी टोपी या बड़े बड़े ईसाई क्रॉस जैसे धार्मिक अथवा राजनीतिक चिन्ह या प्रतीकों को धारण करके स्कूल में नहीं आएगा। फ्रांस में रहने वाले उन अप्रवासियों ने इस कानून का काफ़ी विरोध किया। वह मुख्यतः अल्जीरिया, ट्यूनीशिया और मोरक्को आदि उन देशों से आए थे जो पहले फ्रांस के उपनिवेश थे। 1960 के दशक में फ्रांस में मजदूरों की कमी हो गई थी। उस समय इन प्रवासियों को फ्रांस आकर काम करने के लिए वीज़ा यानी प्रवेश पत्र दिए गए थे। इन अप्रवासियों की बेटियाँ स्कूल में अक्सर सर पर रुमाल बाँध कर जाती थी, लेकिन इस नए कानून के लागू होने के बाद उन्हें सर पर रुमाल बांधने के कारण स्कूलों से निकाल दिया गया। भारतीय राज्य धर्मनिरपेक्ष राज्य है और धार्मिक वर्चस्व को रोकने के लिए कई तरह के काम करता है। भारतीय संविधान अपने नागरिकों को मौलिक अधिकारों का आश्वासन देता है। यह मूलभूत अधिकार इन धर्मनिरपेक्ष सिद्धांतों पर आधारित है, लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि भारतीय समाज में इन अधिकारों का उल्लंघन बंद हो गया है, बल्कि वास्तव में ऐसे उल्लंघनों की वजह से ही हमारे सामने संवैधानिक व्यवस्था की ज़रूरत बनी हुई है। इस तरह के अधिकारों के होने का ज्ञान हमें इन अधिकारों के उल्लंघन के प्रति संवेदनशील बनाता है। जब कभी ऐसा होता है तो हमें इसके खिलाफ सही कदम उठाने की क्षमता भी उसी से मिलती है।
तो कैसा लगा आज का वीडियो? आशा करती हूँ अपने देश पर गर्व करने का एक और कारण आपको मिला होगा। चलिए जानते हैं कि हमने आज के इस पाठ से क्या सीखा।
1960 में फ्रांस में किस चीज़ की कमी हो गई थी? 1960 में फ्रांस में मजदूरों की कमी हो गई। धर्म के नाम पर अलग थलग करने और भेदभाव को रोकने के लिए भारतीय संविधान में किस चीज़ पर पाबंदी लगाई है? भारतीय संविधान में छुआछूत पर पाबंदी लगाई है ताकि कोई भी धर्म के नाम पर किसी को भी अलग थलग भेदभाव ना कर सके। किस धर्म में हेलमेट पहनने के लिए मजबूर नहीं किया जाता है? सिख धर्म में हेलमेट पहनने के लिए मजबूर नहीं किया जाता है। अब आपको कुछ रिक्त स्थान भरने होंगे। अप्रवासियों की बेटियाँ स्कूल में अक्सर सर पर डैश बांधकर जाया करती। बिल्कुल सही, रुमाल बांधकर जाया करती। सबसे महत्वपूर्ण पहलू है धर्म को डैश से अलग करना। सबसे महत्वपूर्ण पहलू है धर्म को राजसत्ता से अलग करना। विधायिका किसी भी धर्म को डैश घोषित नहीं कर सकती। विधायिका किसी भी धर्म को राजकीय धर्म घोषित नहीं कर सकती। यहूदी टोपी या बड़े-बड़े ईसाई क्रॉस जैसे धार्मिक अथवा राजनीतिक चिन्ह या प्रतीकों को धारण करके डैश में नहीं आएगा। स्कूल में कोई भी बच्चा इन सबको धारण करके नहीं आएगा। धार्मिक वर्चस्व को रोकने के लिए भारतीय धर्मनिरपेक्षता का पहला तरीका डैश खुद को धर्म से दूर रखता है। इसमें पहला तरीका है कि भारतीय राज्य खुद को धर्म से दूर रखता है। धार्मिक अथवा राजनीतिक चिन्ह या प्रतीकों को धारण करने स्कूल में ना आने का कानून डैश में बनाया गया। 2004 में फ्रांस में।
चलिए, अब जानते हैं कि जो वाक्य आपको आपकी स्क्रीन पर दिख रहे हैं, क्या वो सही है या गलत? सबसे पहला, दूसरे धर्म का अपमान करना ही धर्म का पालन कहलाता है। बिल्कुल गलत। हमें सभी धर्मों का सम्मान करना चाहिए। आगे चलते हैं। 2004 में फ्रांस में एक कानून बनाया गया जिसके तहत कोई भी विद्यार्थी धार्मिक अथवा राजनीतिक चिन्ह या प्रतीकों को धारण करके स्कूल में नहीं आएगा। ये बिल्कुल सही है। भारतीय संविधान सभी धर्मों को एक दूसरे से भेदभाव करने की छूट देता है। बिल्कुल गलत। भारतीय संविधान सभी धर्मों को बराबर सम्मान देता है। विधायिका किसी भी धर्म को राजकीय धर्म घोषित कर सकती है। गलत। विधायिका कभी भी किसी धर्म को राजकीय धर्म घोषित नहीं कर सकती। चलिए, अब आखिरी अपने स्कूल की छुट्टियों के वार्षिक कैलेंडर को देखिए। इनमें से कितनी छुट्टियाँ विभिन्न धर्मों से संबंधित हैं और इससे आपको क्या संकेत मिलता है?
तो इसी के साथ हमारा आज का ये वीडियो यहीं समाप्त होता है। हम जल्दी वापस आएंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए तथा पढ़ते रहिए। नमस्कार।